कक्षनों की इतिहास की पुस्तक है भारत और समकालिन विसल भाग एक इसी किताब का अध्याई एक और अध्याई का नाम है फ्रास्ट सी क्रांति इस अध्याई का भाग एक आज हम आपके सामने लेकर उपस्तित है इस भाग में हम फ्रास्ट सी क्रांति की उन पस्तितियों के बारे में जानेंगे जिनके कार्ण फ्रास्ट सी क्रांति हुई साथ ही जिस राजा के समय में फ्रांसी स्रीक रांती हुई उसके बारे में भी जानेंगे और साथ में फ्रांसी समाज के बारे में भी जानेंगे कि उसमें फ्रांस के समाज या फ्रांस का समाज कैसा था लेकिन अध्याय को शुरू करने से पहले नक्षे पर ये जान लेना जरूरी है कि फ्रांस है कहाँ विस्व का मांचित्र आपके सामने है इसमें अलग-अलग महात्रीप दिखाए गए है अगर माउस को आप देख रहे हैं तो ये जुगले वाला है ये एशिया है लाल वाला एफ्रीका है और ये जो औरेंज कलर में आप संत्री कलर में आप देख रहे हैं ये यूरोप है और इस यूरोप में ये छोटा सा जो ग्रीन कलर में दिखाया हुआ है ये फ्रांस है तो इसका मतलब है कि जो फ्रांस है वो यूरोप में है तो यूरो UK है जिसको हम United Kingdom कहते हैं जिसको हम England कहते है तो इसके निच्चे जो है यह France के सारा के सारा France के पास ही यह Belgium है तो France के जो निच्चे है वो स्पेर है ओपर Germany है आप देख रहे हैं तो Europe में France जो है वो Europe में है इसके बाद पूरा फ्रांस देखते हैं तो इस नक्षे में अगर आप देख रहे हैं यह फ्रांस है पूरा का पूरा इसको आप ओरेंज कलर में देख रहे हैं और इसके पास ही यह बैल सी अला तो यही पर वो फ्रांसी करांटी हुई थी फ्रांसी क्रांती युरोप के इभ्यास की एक बड़ी घटना थी वैसे तो फ्रांसी क्रांती 1789 में हुई थी अंडरलाइन कीजिए याद रखना है आपने कि फ्रांसी क्रांती कब हुई थी 1789 में 1789 में लेकिन इसकी त्यारी बहुत पहले शुरू हो गई थी कोई भी क्रांती अचानक नहीं होती है पहले बहुत सारी प्रस्तितियां बनी होती है जिनके कार्ण वो क्रांती हुई थी तो यही इसमें बता रख्या है कि इसकी जो त्यारी है वो बहुत पहले शुरू हो गई थी सन 1774 में बूर्बो राजवंस का contracting लुई सोलों प्रास की राजगद्धि पर बैठा राजवंस का उसमें उसकी उमर केवल 20 साल थी ये उनका चित्तर आप देख रहे हैं ये लुई सोलवा है फ्रांस का राजा उसका विवहा आस्ट्रिया की राजकुमारी मैरी एंतो अनेट से हुआ था ये भी आपने याद रखना है कि राजा लुई सोलवे की शाती किसके साथ हुई थी आस्ट्रिया की राजकुमारी मैरी एंतो अनेट से हुआ था ये मैरी एंतो अनेट का चित्तर आपकी स्क्रीन पर है जब वह राजा बना तो उसने खजाना खाली पाया क्यूं? क्यूंकि लंबे समय तक चले युदों के कारण फ्रांस का खजाना खाली हो गया इसके अलावा महलों के रख रखाओ तथा राजदर्बार की शान और शोकत बनाए रखने पर भी काफी पैसा खर्च होता था इसके कारण फ्रांस पर दो अरव लिर्वे ये फ्रांस की मुद्रा हुआ करते थे उस समय लिर्वे उसको कहते थे तो ये सारी की सारी महलों के रख रखाओ राजदर्बार की शान और शोकत और युदों के कारण जो था वो खर्च काफी बढ़ गया था जिसके कारण फ्रांस पर दो अरव लिर्वे फ्रांस की मुद्रा का नाम है का खर्च था लुई सोल्वे के शासंकाल में अमरीका ने फ्रांस के तेरा उपनिवेशों को ब्रडेन से अजाद करवाने में सहिता की थी तो फ्रांस लुई सोल्वे ने अमरीका से सहिता ली थी तेरा उपनिवेशों पर ब्रडेन ने कबजा किया हुआ था तो इस युद के कारण भी फ्रांस पर दस अरव लिर्वे का करज ओर चड़ गया यानि कि कुल मिलाकर फ्रांस पर बारां अरव लिर्वे का करज था इस करज को चुकाने के लिए फ्रांस की सरकार को एक बड़ी राशी खर्च करनी पड़ रही थी इसके अलावा दिन प्रतिदिन के खर्चों जैसे सेना के रख रखाओ, सरकारी कार्यालियों तथा विश्व विधालियों को चलाने के लिए भी पैसे की ज़रूरती हते सरकार ने पैसा इकठा करने के लिए कर जिसको टेक्स कहती है, पैसा इकठा जब कहीं से सरकार को पैसे की आमदनी नहीं हुई, पैसा नहीं मिला, तो फिर सरकार के पास एक बहुत बढ़िया सा तरीका होता है, असान तरीका होता है, कि जनता पर जो है टेक्स है, उनका बो इसका तारव यह था कि उस समय फ्रांसी समाज तीन वर्गों में बटा हुआ था अंडरलाइन की थिये कि लुई सोलवे के समय में फ्रांसी समाज कितने वर्गों में बटा हुआ था तीन वर्गों में बटा हुआ था जिने एस्टेट कहा जाता था हमारे यहां उनको वर्ग कहते हैं तो वो उनको estate कहते थे ये तीन estate इस परकार थे कोन-कोन से तीन जो फ्रांसी समाज तीन वर्गों में बटा हुआ था और जिनको estate कहते थे वो तीन उनके नाम है पहला है उसमें पहला estate इसमें पादरी वर्ग के लोग शामिल थे पादरी या जो आम जनता को नहीं थे और उन विशेश अधिकारों में एक महत्वपुन अधिकार था कर नहीं देने का अधिकार उन पर टेक्स नहीं लगता था पादरी वर्थ पर उसके बाद है दूसरा एस्टेट इसमें कुलीन वर्ग जिनको हम अमीर लोग कहते हैं कि लोग शामिल थ हुए थे बहुत सारे अधिकार तो उनमें एक अधिकार था करने देने का अधिकार इसका मतलब कहने का मतलब यह है कि इस बात से यह चीज़ पस्ट होती है कि पहले स्टेट के लोग भी टेक्स नहीं देते थे और दूसरे स्टेट के लोग भी टेक्स नहीं देते थे तीसर इसमें बड़े बड़े वैवसाई, वैबारी, वकील, किसान, कारीगर, छोटे किसान, मजदूर आदी सभी शामिल थे तो सारे के सारे जो बाकी बच गए वो सारे के सारे तीसरे एस्टेट में आते थे चाहें फिर वो छोटे किसान थे, मजदूर थे, या फुदील थे, कारीगर थे, वो सारे इसमें शामिल थे, सारे काम इनहीं को करने पड़ते थे, तथा सारे टेक्स या कर भी यही लोग देते थे, तो आपके सामने तस्वीर बिलकुल स्पस्ट हो गई होगी, कि फ्रांसी सम तीम वर्गोन बटा हुआ था, जिसको एस्टेट कहते थे, पहले एस्टेट और दूसरे एस्टेट के लोग टेक्स नहीं देते थे, क्योंकि उनको विशेस अधिकार मिले हुए थे, तीसरा एस्टेट जिसमें वकील, किसान, कारीगर, छोटे किसान, मजदूर सभी आते थ थे, वही वास्तों में सारे के सारे काम करते थे, और वही टेक्स देते थे, तो इस बरकार जो फ्रास का समाज था, वो एक अलग बरकार की व्यवस्ता में बदा हुआ था, फ्रास की 90 प्रतिसत जनसंख्या किसान थी, ये भी अंडरलाइन कीजिए कितने प्रतिसत लोग इत चिति बारी करते थे, फ्रास की 90 प्रतिसत जनसंख्या किसान थी, लेकिन जमीन पर कुलीन वर्ग, चर्च और बड़े किसानों का अधिकार थे, तो ये भी एक अजीब स्तिती थी, कि 90 प्रतिसत लोग खेती करते थे, लेकिन जो जमीन के मालिक थे, वो कलीन वर्ग, जिनको लोगों के पास था, वो पैसा नहीं थे, वो टेक्स नहीं देते थे, वो जो जारे गरीब लोग थे, जिनके पास पैसा नहीं था, करों का बोज़ भी उनके उपर ही डाला गया था, तो 90 प्रतिसत लोग ही कर देते थे, कुछ कर या टेक्स के नाम हम आपको बता देते हैं, कौन-कौन से कर लगते थे उसमें पहला है टाइब किसान चर्च को जो कर देते थे उसे टाइब कहते थे आपने याद रखना है टाइब इसको कहते है उन्हें के जुगान में तो ये जो कर था वो किसान चर्च को देता था दूसरा है टाइब किसान सरकार को जो कर देते थे उसे टाइल कहते थे तो दो प्रकार के करों के आपके बारे में बताया गया है एक टाइल था वो चर्च को देना होता था किसान को देना होता था और एक टाइल था जो किसान को सरकार को देना होता था मजदूर कारखानों में काम करते थे जिनकी मजदूरी मालिक दै करते थे लेकिन जो मजदूरी होती थी वहें काफी कम होती थी इतनी कम मजदूरी में गरीब आदमी अपने लिए दो वक्त की रोटी नहीं खरी सकता इतनी कम होती थी मजदूरी कि गरीब आदमी जो दो वक्त की रोटी खाता है वो उससे नहीं खरी सकता था सित्यां तब ओल भी खराब हो जाती थी जब सुखे या ओले पढ़ने के कारण पैदावार घर जाती थी इससे गरीब आदमी के सामने रोजी रोटी का संकट पैदा हो जाता था जिसे जीवी का संकट कहा जाता था और किसी साल औले पढ़ गए या किसी साल बरसाथ नहीं होगा खुए सुखे पढ़ गया तो फसल घर जाती थी फसल घटने का जो बुरा परणाम होता था वो गरीब आत्मे पर पढ़ता था क्योंकि उसके लिए रोजी रोटी का संकट पैदा हो जाता था कि कहां से खाए था तो इसे जो रोजी रोटी का संकट जो पैदा होता था उसे जीवी का संकट कहा जाता था अब ये भी जान लेते हैं जीवी का संकट क्या था ऐसी चरमस्तिती जब जीवित रहने के न्यूंतम साधन भी खत्रे में पढ़ने लगती है उसे जीवी का संकट कहते हैं दुबारा फिर मैं आपको बता रहा हूँ ऐसी चरम स्थिती जब जीवित रहने के न्यूनतम साधन भी खत्रे में पढ़ने लगते जीवित रहने के लिए जो रोटी है वो भी ना मिले तो उसे जीवी का संकट कहते हैं ऐसे जीवी का संकट प्राचीन फ्रांस में काफी आम थे साल दो साल के बार ऐसे संकट आते रहते थे फ्रांस की जनसंख्या सन 1715 में 2.3 करोड थी जो सन 1789 में बढ़कर 2.8 करोड हो गए लेकिन जिस तेजकती से जनसंख्या बढ़ी उस तेजकती से अनाज का उत्पादन नहीं बढ़ा अतै अनाज का उत्पादन नहीं बढ़ने से उसकी मां काफी तेजी से बढ़ा जब अनाज उतना का उतना रहे, खाने वाले पेट बढ़ जाए, तो मांग तो बढ़ेगी, और जब मांग बढ़ेगी तो कीमते भी बढ़ेगी, उस समय फ्रांस के लोगों का मुख्या भोजन पावरोटी हुआ करता था, पावरोटी आपने देखी होगी, यह उत्य है, पा मध्योंवर्ग पैदा हुआ, उभरता हुआ मध्योंवर्ग और विशेश अदिकारों के अंत की कलपना, और इस वरग ने जो फस्ट पहले एस्टेट और दूसरे एस्टेट के लोगों को विशेश अदिकार मिले वे थे, उनको समाप्त करने की बात करी, पहले भी फ्रांस में जब भी राजा कर बढ़ाता था, तो किसान और मजदूर विद्रों करते थे, लेकिन उस समय उनके पास समाजिक एवं आर्थिक विवस्था में बुन्यादी बदलाव लाने के लिए कोई निश्चित कारेकरम नहीं होता था, ऐसा नहीं है कि जो फ्रांसी करांती हुई वो 1789 में हुई हुई, इस से पहले भी राजा टेक्स बढ़ाता था, लोग विद्रों भी करते थे, लेकिन उस विद्रों का कोई परनाम नहीं निकलता था, उसका काल ये था कि लोगों के पास आर्थिक विवस्था में बदलाव लाने के लिए कोई कारेकरम नहीं होता था अब की बार यह जिम्मेदारी तीसरे एस्टेट के उन लोगों ने उठाई जो पढ़ लिख गए थे, जैसे जैसे परस्तितियां बदलती है, तो जो किसान के बेटे हैं या जो मजदूर के बेटे हैं, वो पढ़ लिख जाते हैं, और जब उनमें ग्यान का समचार होता है, नई विजारों के संपर्क में आते हैं, तो जो विवस्था जो भेद भावतों समाच चला आरा होता है, वो उसको बदलने की कोशिश करते हैं, तो अब की बार यह जिम्मेदारी तीसरे एस्टेट के उन लोगों ने उठाई, जो पढ़ लिख गए थे, तथा नई विजार इसने फैलते समुद्र पारिया वैबार से पैसा कमाया था, यह वे लोग थे जब वैबारी थे, तो जब समुद्र वैबार बड़ा, तो इन लोगों ने खूब पैसा कमाया, तीसरे एस्टेट के इन लोगों में वैबारी, परशासनिक अधिकारी, वकील जैसे पेशेवन लोग शामिल थी। ये सभी पड़े लिखे थे और इनका मानना था कि समाज के किसी भी संभू के पास जनम जात विशेशा दिकार नहीं होने चाहिए। प्राज की कल्पना की जो स्वतंतरता, समान नियमों और समान इवस्वों के विजार पर धारे तुधे। तो एक ऐसे समाज की बुस्तापना करना चाहते थे जिसमें सभी सवतंतर हो, सभी पर समान नियम लागू हो और सधी को आगे बढ़ने के समान आफसर मिले दी। ऐसे समाज की रूपरेखा जोन लोक और रूसो जैसे दार्शनिकों ने परस्तूत की थी अपनी पुस्तक टू ट्रीटीज आफ गॉर्मेंट में जोन लोक ने राजा के दैविये और निरंकुष अधिकारों के सिथांत का खंडन किया थी क्योंकि से पहले यह माना जाता था कि जो राजा के दिकार है वो भगवान ने दिये हैं जैसा राजा कहता है परजा को वैसे ही चलना जाए लेकिन जोन लोक ने अपनी पुस्तक टू ट्रीटीज आफ गॉर्मेंट में राजा के इन दैविया या फिर निरंकुष अधिकारों के सिथांत का खंडन किया रूसों ने भी एक दूसरे दार्स निखुए हैं रूसों ने भी इसी विचार को आगे बढ़ाया मांतेस्क्यू ने दा स्पिरिट आफ दालास नामक अपनी पुस्तक में इनके नाम भी याद रखने आपने किसकी कोन सी पुस्तक थी तो मांतेस्क्यू ने the spirit of the last नामक अपनी पुस्तक में सरकार के अंगों, विधाईका, कारेपालिका और न्याईपालिका के बीच सत्ता को बाटने की बात करे उनका ये माना था मांतेस्क्यू का कि सारी के सारी जो शक्तिया हैं वो एक अंग में नहीं होनी चाहिए बलकि सरकार के तीन अंगों होते हैं, विधाईका, कारेपालिका और न्याईपालिका इसलिए जो शक्तिया हैं वो तीनों अंगों में बटी होनी चाहिए दाशनों के, दाशनिकों के इन विचारों पर काफी हाउसों वे सेलोन की गोस्टियों में जो वहाँ पर उसमें होते थे कॉफी हाउस कहते थे उनको या फिर सेलोन की गोस्टियों में जहांपर लोग बैठते थे जाकर गरमा गरम बहस हुआ करती थी उनके विचारों वाली बुस्त को और अक्बारों को लोगों के बीच जोर जोर से बढ़ा जाता था ताकि अनपड लोग भी उन्हें समझ सके क्रांगती की शुरुवाद फ्रांसी क्रांगती की बात हो रही है है यहाँ पर तो शुरुवाद कैसे हुई इसी समय जब सरकार के खर्चे पूरे नहीं हुए यह हम पिछे आपको बता चुके हैं तो लुई सोल्वे ने कर बढ़ाने का फैसला थी कई परकार के खर्चे थे काफी कर्ज भी देना था लेकिन वहे अपनी मर्जी से कर नहीं बढ़ा सकता था इसके लिए एस्टेट जनरल प्रतनिधी सभा थी जो राजा को उसके कामों में सभा देने का काम करती थी तो कर बढ़ाने का जो निर्ने राजा ने लिया था तो उसके लिए एस्टेट जनरल प्रतनिधी सभा की मनजूरी लेना जब थी अब ये estate general क्या थी ये आगे बताया गया आपको estate general एक राजनितिक सस्था थी जिसमें तीनों estate जो तीनों estate उपराए हैं प्रत्म estate दूसरा estate और तीसरा estate कौन को लोग उसमें शामिल थे वो हम आपको बता चुके हैं तो इस जनरल estate में तीनों estate अपने अपने प्रत्मिधी भेज दे थी पाच मई 1789 को लुई सोलवे ने वरसाई में एक जगह का नाम है शेहर का नाम है estate general की बैठक बुलाई पहले और दूसरे estate में इस बैठक में अपने 300-300 प्रत्मिधी भेज़े लेकिन तीसरे estate के 600 प्रत्मिधियों ने भाग लिया ये सभी पढ़े लिखे लोग थे जो तीसरे estate के 600 प्रत्मिधी गए थे जर्नल estate के बैठक में भाग लेने के लिए उस सभी के सभी पढ़े लिखे लोग थे ये बैठिक का एक दरश्य है वर्साई में जहां पर ये वुई थी 1789 में तो किस तरह से आप उनको देख सकते हैं पहले ये पहले स्टेट के लोग भी बैठे हुए हैं दूसरे स्टेट के लोग भी बैठे हुए हैं और ये जो 600 प्रतनेदी तीसरे स्टेट के लोगों ने भीजे थे ये वास्तो में सारे के सारे खड़े हुए हैं उसमें भेदभाव पुर्ण वहवार किया जाता था एस्टेट जर्नल के नियम के नुसार प्रतेग एस्टेट को एक वोट देने का दिकार तो ये एक अलग परकार के विवस्ता थी प्रतेग एस्टेट तिन सो तिन सो प्रतनेदी भीजता था लेकिन हैरानी की बात ये थी कि जब वोटिंग होती थी जब मतान होता था तो प्रतेक को एक वोट देने का दिकार था है निकि 300 लोगों का एक वोट माना जाता था एस्टेट जर्नल के नियम के अनुषार प्रतेक एस्टेट को एक वोट देने का दिकार था लेकिन तीसरे estate ने मांग रखी कि बैठत में भाग लेने वाले परतेग सदस्यय को एक वोट देने का दिकार उन्होंने कहा कि जितने लोग आये हुए हैं उन सभी को एक एक वोट देने का दिकार बोना चाहिए ना कि परतेग estate का एक वोट होना चाहिए उनका कहना था कि यह लोगतंतर के सिधांत के अनुसार दिया लेकिन समराट ने इस बात को मानने से इंकार कर दिया नराज होकर तीसरे एस्टेट के लोग सभा को छोड़ कर चले ले 20 जून 1789 को तीसरे एस्टेट के लोग वरसाए खीर जो वरसाए सहर था के टैनिस कोट में कठा हुए उन्होंने अपने आपको नेशनल असेंबली कोसित कर दिया जो एस्टेट था उसको खतम कर दिया और एक नहीं सभा की स्थापना की कानून बनाले वाली संस्था की स्थापना की जिसका नाम रखा गया National Assembly तो तीसरे स्टेट के लोगों ने जो 600 प्रतमिदी वहाँ पर गए थे वो बाद में National Assembly बन गए थे तो उन्होंने अपने आपको National Assembly गोशित कर लिया और राजा की शक्तियों को कम करने वाला नया समिधान बनाने का निर्णे दिया तो ये टैनिस कोट का द्रिश्या है जहां पर आप देख रहे हैं जो तीसरे स्टेट के लोग थे वो वहाँ कठे हुए थे अपने आपको National Assembly बना लिया था और राजा की शक्तियों को कम करने वाला एक नया समिधान बनाने का निर्णे लिया था